नमस्कार दोस्तों, तो दो जो स्टॉक हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा, उनका रीजन भी बताऊंगा क्यों उनमें तेजी देखने को मिलेगी। सबसे पहला मारुति, अड़सठ सौ का कल के लिए intraday है, मतलब कल के लिए Btst कॉल में, और सात हजार रुपए तक के टारगेट आपको एक वीक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। सड़सठ सौ पचास पे बाइंग लेवल होगा इसका, और स्टॉप लॉस लेने की जरूरत नहीं है। इसके पीछे भी एक मेन कारण है कि मारुति के प्राइसेस में, मतलब शेयर के प्राइसेस में तेजी देखने को क्यों मिल सकती है। मारुति एक ऐसा स्टॉक है जिसमें तेजी नहीं देखने को मिली है, जब से मतलब लॉकडाउन हुए थे, कोरोना आया था, उसके बाद से नहीं मिली है। ये एक स्टॉक है जो आपको Multibagger साबित होगा, आपको नौ हजार तक के प्राइस में मिलेगा। और रीजन क्या है, फोर्थ प्राइस हाइक होने वाला है मारुति का। मारुति ने तीन बार अपने जो व्हीकल्स है उनके प्राइस बढ़ा चुकी है, अब चौथी बार बढ़ाने जा रही है। प्राइस बढ़ाएगी, प्राइस फिर भी दूसरे मतलब जो भी ऑटो मेकर्स हैं उनसे कम रहेगा, और उसकी वजह से इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी तो आपको पता ही है स्टॉक प्राइस में ऑलवेज इंक्रीज आता है अगर किसी स्टॉक के प्रॉफिट में इंक्रीज होता है तो। तो यही एक रीजन होगा जिसकी वजह से मारुति ने कल intraday या Btst कॉल आप मान के चलिए वो है, और एक वीक के लिए टारगेट बता रहा हूं। दूसरा है एल एंड टी फाइनेंस, छियासी का टारगेट, चौरासी पे बाइंग, और इसमें भी बहुत तेजी देखने को मिल सकती है। ये छियासी तो मैं छोटा कह रहा हूं Btst कॉल कल कल के लिए, इसमें और भी तेजी देखने को मिल सकती है। बस एक डील होने वाली है इसकी, उस डील के ऊपर डिपेंडेंट। जैसे जैसे एयरटेल की मैंने आपको बताया था, एयरटेल में कुछ होने वाला है, इसी वजह से उसने अच्छे से क्रॉस कर दिया। तो एल एंड टी अपना जितना भी बिजनेस है म्यूचुअल फंड से रिलेटेड वो सारा बेचने वाली है एचएसबीसी को और ब्लैकस्टोन को, तो इस वजह से इसमें तेजी देखने को मिल सकती है। अभी ये डील हुई नहीं है, अगर ये डील हो जाएगी, बात चली है तो ये थोड़ी बहुत तेजी तो इसमें देखने को मिलेगी, इसलिए मैंने शॉर्ट टर्म के लिए इसमें टारगेट दिया है छियासी, बट लॉन्ग टर्म में सौ रुपए तक के टारगेट अचीव करा सकता है ये स्टॉक आपको इजीली, क्योंकि इसमें तेजी ऑब्वियसली आएगी। अगर ये डील हो जाती है फिर तो एक सौ बीस तीस भी जा सकता है। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज do like, share और कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।